नमस्कार दोस्तों। सर्दी जुखाम, एलर्जी या नजला के लक्षन जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आख नाक या गले में खुजली होना, छींक आना, नाक का बंद होना, गले में खराश होना और खासी होना आदी लक्षनों से राहत पाने के लिए कोलक्यू टैबलेट का उप करती है साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में कॉल क्यू टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में कॉल क्यू टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैस अधिक आना आधी side effects कोलक्यू टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। ज्यादा डोज में कोलक्यू टैबलेट को लेने की वज़ा से liver damage हो सकता है। इसलिए आपको कोलक्यू टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम discuss करेंगे की कोलक्यू टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है। कोलक्यू टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर कोलक्यू टैबलेट को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सला देते हैं। कोलक्यू टैबलेट की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको कोलक्यू टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। 12 साल से कम उम्र के बच्चों को कोलक्यू टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि कोलक्यू टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। कोलक्यू टैबलेट के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए। और बर्फ वज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर, ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा होने पर, पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने पर कोलक्यू टैबलेट को लेना रेकमेंड़ नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्टर की सलाह के बिना कोल क्यू टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को कोल क्यू टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलरजी है, तो ऐसे व्यक्तियों को कोल क्यू टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं के लिए कोल क्यू टेबलेट का सेवन करना recommend नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर केवल ज्यादा ज़रूरत पड़ने पर ही कोल क्यू टेबलेट को लेने की सलाह देते हैं वैसे कोलक्यू टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है लेकिन इसकी वज़ा से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किये गए है इसलिए प्रेगनंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोलक्यू टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोलक्यू टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोलक्यू टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।